नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक बदायू में डबल मर्डर के आरूपी जावेद ने सरेंडर कर दिया है बरेली के बारादरी थाने के सेटलाइट चौकी में सरेंडर करने जावेद पहुँचा आरोपी जावेद ने कहा कि हत्या की जानकारी मिलते ही वो डर कर दिल्ली भाग गया था जो किया वो साजित ने किया मैंने दोश हूँ मैंने कुछ नहीं किया बदायू पुलिस को जावेद की तालाश थी घटना के बाद से वो फराड चल रहा था पुलिस ने जावेद पर 25,000 रुपए का इनाम घोशित किया था तो बदायू में डबल मर्डर से जुड़ा मामला दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर कर दिया जावेद ने बरेली में सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि मैंने रदोश हूँ जो भी किया साजित ने किया और हत्या के बाद वो डर गया था इसलिए दिल्ली भाग गया था और अब जावेद ने बरेली में सरेंडर कर दिया पुलिस को जावेद की तालाश थी दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर किया है और बरेली को उसने सरेंडर किया है बदायू में दो बच्चों की निर्मम हत्या करने के बाद आरोपी साजिद जो भागा था पुलिस एंकाउंटर में मारा गया बताया जा रहा है कि जावेद भी उसके साथ था बाइक पर उसको बैठा कर लाया था और वो तभी से फरार था पुलिस उसकी तलाश कर रही थी जावेद ने सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि हत्या साजिद ने की जो किया उसने किया मुझे इसके सूचना बाद में मिली और इसी लिए मैं डर कर भाग गया मैं तुरंट बहां से आया वदाईउं के लिए बहां पबलिक बहुत थी मैं सीधा दिल्ली बाग गया मैं दिल्ली से सूधी बरेली सूधी मेरे पास रिकॉर्डिंग है ताही लोगों की जहां सो मेरे पास पोना आया कि तुमारे भाई मैं यह काइंड कर दिया है मैं एक बात बताओं सुनो तुम अभी जैसे कहने है मैं तुरंट बहां से आया वदाईउं के लिए बहां पब्लिक बहुत थी मैं सीधा दिल्ली बाग गया मैं दिल्ली से सूधी बरेली सुधी मेरे पास रिकॉर्डिंग है ताहीं लोगों की जहां सो मेरे पास पोना आया कि तुमारे भाई ने यह काइंड कर दिया है नहीं ऐसा है मैं मैं एक बात बताओं सुनो मेरे बात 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 सुनो तुम अभी जैसे कहने है मुझे गाइज दूरे हत्याकान का जो दूसरा आरोपी था जाविज बात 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 स्क्था घांग को अरप्रण के द्वाराई गहाई है उसके द्वारा पलीस के दबाओ और जो उसके इनाम कराए गया था उसक दबाओ जब उस वीडियो को सुचना मिली हमने सुचना को पुष्ट किया और अधिकारी में उसे वारता करने के बाद अब हमारी टीम उसको ले करके वापस आ रही जहां उसे पूस्टाश करके अग्ली दिख्यों का पता लगाए जाएगा तो पहली बार क्यामरे पर बोला है आरोपी जावेद अपनी सफाई में उसने कहा कि मुझे हत्या की जानकारी नहीं थी जैसे ही पता चली मैं डर कर दिल्ली भागा सीद्याब आपको लिए चलते हैं हमारे सयोगी चितरंजन हमारे साथ जुड़ गए हैं चितरंजन जावेद जिसकी तलाश पुलिस को थी उसने खुद ही बरेली जाकर सरेंडर कर दिया और उसका ये कहना है कि उसको हत्या की जानकारी नहीं थी बाद में जानकारी हुई औ उसके बाद वो डर करके भाग गया पुलिस अभी तक जावेद की क्या भूमी का देख पाई है इस पूरे नरिशन्स हत्याकार्ण में देखे जो दो दिन पहले दो बच्चों की जो हत्या हुई थी उसमें जो आरोपी साजित था उसको पुलिस ने पकड़ लिया था और उसके बाद उसने वो डवेड़ते दौराद उसका इंकाउंटर हुआ था और जैसे ही इस पूरे मामले में जैसे एक वीडियो अभी वा उतार दिया है उसके बाद मैं दिल्ली भाग गया था और मुझे भी एंकाउंटर का डर था मुझे भी पुलिस का डर था चुकि कानून का राज है इसी को लेका वो सैटेलाइट पहुचा बरेली के बारा धरी साना चेतर में और उसमें एक वीडियो उसका वाइरल होने वहाँ बरेली की पुलिस दूसाज कर रही है बदाईयों की टीम वहाँ पहुच हुच ही है और वहाँ से लाकर CGM कोट में उसको पेश किया जाएगा और चौधा देल की रिमांट मांगी जाएगी और रिमांट के बाद पुलिस उसके कड़ी से कड़ी जोडने का ब्याज क करेगी कि इस पूरे हत्याकान में किसी ने साजिस रची है और उनके बच्चों की हत्या कराई है और उसमें हो सकता है कि किसी ने पैसा दे के उनके बच्चों की हत्या कराई है ये मा ने जावेद की गरफतारी होने के बाद अभी अभी ब्यान दिया है और उनका कहना है परजनों का कि उसका भी उसी तरीके से पुंस्ताच हो तो बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ा आरोप बच्चों की माने लगाया है और वो ही आशंका जता रही है कि हो सकता है किसी ने बच्चों की हत्या जावेद और साजिद के माध्यम से करवाई हो मतलब यह मामरा सुपारी किलिंग जैसा भी हो सकता है यह मा का आरोप है और दू से भागा है देखे इस मामले में एससपी का ब्यान सामने आया है और एससपी का कहना है कि जैसे ही यह वीडियो वाइरल होने लगा तब बडाईयों पुलिस को इस बात की जानकारी हुई कि यह जो बडाईयों में जो दो हत्याकान हुए थे उसमें जावेद का नाम है और यह वही जावेद है जो बडाईयों में नामजद्गी हुई है तो पुलिस ने इस बात की तहट की ताक तक पहुची और उसके बाद यह पता चला कि यह वही जावेद है अब बडाईयों पुलिस बरेली के लिए रवाना हो गई है और आधा पहुन गंटे में पहुचने क के बाद अब आरोपी की ग्रफतारी होगी और उसके बाद मुस्ताच की जाएगी बिल्कुल तो यहां से रवाना हो चुकी है पुलिस बडाईयों से बरेली के लिए और जावेद को वही से लाय जाएगा लेकिन जावेद के आपर आकर अपनी सफाई देता हुआ नजर आ और वो यह दावा कर रहा है कि कुछ फोन रिकॉर्डिंग्स भी उसके पास में है जिनके माध्यम से प्रूव हो सकता है कि उसको हत्या की जावेद नहीं थी अपने सफाई में क्या बाते कहीं है जावेद ने जावेद ने साफ साफ इस बात को कहा है कि मैं डर के मारे बदायूं खोंड कर दिल्ली भाग गया था और मुझे खोंड से सूचना मिली कि मेरे भाई साज की गोनों बच्चों को मौज के घाट पार दिया और उसको इस बात का एंकाउंटर का डर लगने लगा उसी बात आर जावेद की वही जावेद है तब 12 धरी पुलिस ने उसको सेटरलाट से पकड़ा और ठाने ले गई और बदायों पुलिस को सुचना दी अब बदायों पुलिस को सुचना राप्त हो गई है देर रात का ये पूरा वीडियो है ये लगातार जब वाइरल होने लगा तब ब रफ्तारी हो पाई है अब सीजिम कोर्ट में आरोपी जावेद की मुस्ताच की जाएगी वहाँ कोर्ट में ले जाया जाएगा और कोर्ट में उससे रमांड मांगी जाएगी कि कम से कम 14 दिन की पुलिस उसको रिमांड दे आप नज़र बनाए रखे जानकारी के लिए शु पोस्मॉटम रिपोर्ट में चौकाने वाला खुलासा हुआ है आरोपी साजिद में आयूश और आहान पर 23 वार किये थे गला काटने के बाद सीने पीठ और हाथ पैर पर ताबर तोड़ वार किये आयूश के शरीर पर 14 जगा और आहान के शरीर पर 9 जगा घाव मिले हैं आ बेड में आरोपी साजिद के शरीर पर 3 गोलिया लगी है तो एंकाउंटर में साजिद को 3 गोलिया लगी है वही दूसी तरफ दोनों मासूम बच्चों की पोस्मॉटम रिपोर्ट भी आ गई है और उसमें जो खुलासा हुआ है वो तथ्य सुनकर किसी की भी रूह काम आयूश रहान पर कुल 23 वार साजिद ने किये ये सब कुछ गला रेतने के बाद उसने किया गला काटने के बाद हाथ पैर पीट सीने सभी जगा उसने ताबर तोड दोनों बच्चों के शरीर पर वार किये थे आयूश के शरीर पर 14 जगा घाओ मिले हैं